तो आप सभी को पता ही होगा कि आज जो है वो कैबिनेट की मिटिंग थी और उसमें कुछ डिसीजन लिये गए हैं जो कि आपको जानना बहुत जरूरी है तो आज की वीडियो में वही हम डिसकस करेंगे वीडियो को शुरू से लेकर लास सक जुरूर देखेगा बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा दीगे सुबह एक important news यहां पर print हुई थी मैंने आपके साथ इसलिए शेयर नहीं करी क्योंकि मुझे खुद नहीं लग रहा था कि यह चीज़ें डिसकस होंगी के नहीं होंगी इसमें बोला गया था कि cabinet में आज जो है वो police constable के उपर और पटवारी की vacancies के उपर जो है वो discussion किया जाएगा ठीक है तो police से related बहुत कुछ चीज़ें जो है वो यहां पर update है आपके लिए और बहुत सारी चीज़ें जो है वो changes भी की गई है जो आपकी police भरती जो है वो आने वाली है पटवारी के उपर जो ह जो मुद्धे आज pending रह गया है जैसे कि आपका पटवारी वगरे वाले का कि कब जो है वो vacancies आ सकती है क्या क्या चीज़ें वैसे तो पटवारी के vacancies को पहले ही जो है वो approval दे दिया गया है तो वो सारी चीज़ें जो है वो आने वाली किसमें आपकी cabinet meeting में जो है वो discuss हो सकत पुलिस कॉंस्टेबल की भरती को लेकर बहुत बड़ा update है मैंना आपको प्रीवेस वीडियो में भी बताया था देखे कि HPPSC जो है वो यहाँ पर मना कर रहा है कि ground से related ठीक है जो rules वगरा बनाए गए है हमें पहले जो है वो पूछना चाहिए था और हमारे department के जो member है वो इस मतलब की ground वगरा जो है वो नहीं करवाते है उसके इलावा जो online आपका test है ठीक है वो उसके लिए भी जो है वो resources कम है तो उनके उपर जो है वो update है आगे बढ़ने से पहले पटवारी का course चला हुआ है भाई बहुत अच्छे तरीके से आप चाहें तो join कर सकते हो description में link ह GK Study app का वहां से जाकर directly आपको courses वाले section में जाना है और join कर लेना है या फिर 9882061022 पर आप हमें वाटसप कर सकते हो detail लेने के लिए ठीक है दीके सबसे पहले तो upcoming vacancies की बात करते हैं कि कौन कौन सी vacancies के बारे में आज जो है वो cabinet में बताया गया है ठीक है तो सबसे बहले आ आपको जो है वो anti की पोस्टे भी यहाँ पर देखने को मिलेगी तो जो बच्चे नायबत सिल्दार के लिए तैयारी कर रहे है उनके लिए एक जो है वो अच्छा मोका है यह सारी पोस्टें जो है वो HP, PSC के माध्यम से भरी जाएगी तो इसमें देखिए HP, PSC के माध्यम स जब पोस्टें भरी जाती है जो कि वो रेगुलरी भरता आता है तो वो पोस्टें आपको देखने को ज़रूर मिलती है तो यह SDM की और तहसिल्दार की तो HS के नोटिफिकेशन में आगी यह तो आपको पता ही होगा कि अभी HS का नोटिफिकेशन भी बहुत जल्दी जो है जारी होने वाला है और उसके उससे पहले या उससे बाद भी जो है वो आपको नाइब तसिल्दार का नोटिफिकेशन भी जो है वो देखने को यहाँ पर मिल जाएगा इसके लावा Assistant Tourism Development Offices में जो है वो different section में जो है वो 6 पोस्टें भरी जाएगी अब वो section कोई से भी हो सक सकते हैं और उसके इलावा Planning Department के भी जो है वो अलग-अलग categories में 7 पोस्टें भरी जाएगी तो इनको तो यहाँ पर छोड़ी देते हैं जो बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि नाइब तसिल्दार की वेकेंसी कब आएगी तो भाई नाइब तसिल्दार की 19 पोस्टें जो ह आगे बढ़ें तो एक न्यू कमेटी को जो है वो यहाँ पर आपका जो है वो बनाया गया है और इसको काम क्या दिया गया है ठीक है कि भंग किये गए हिमाचल प्रदेश करमचारी चैनायोक जो भंग कर दिया गया हमीरपूर के तहत पुलिस जांच के कारण लंबित विभ पंदरा दिन का टाइम दिया गया है कि जो भी वेकेंसी एफ आयर के अंडर चल रही है क्या क्या उसका प्रोसेस है किस तरीके से है क्या उसके उपर जो भी अपडेट है वो 15 दिन के अंदर सम्मिट करना है यानि के 17 फरवरी से पहले पहले ही जो है वो सम्मिट करना है ताक कोई 870 के regarding decision नहीं लिया गया जबकि अब जो है वो एक subcommittee बना दी गई है जिससे वो जो है वो खुश नहीं है तो अभी देखते हैं कि आगे जो है वो क्या process होता है ठीके cabinet से कोई भी मंत्री वगएरा बच्चों से बात करता है कि और उसके बाद जो है वो क्या बच्चों को बोला जाता है तो ये subcommittee जो है वो यहाँ पर बनाई गई है इसके लिए में जो update आती है जिसके बारे में आप वेट कर रहे हैं वो है HP Police Constable की मैंने आपको बताया था कि HPPSC जो है वो complete तोर पर मना कर रहा है कि ये सारी चीज़ें जो है वो हम नहीं कर सकते तो सबसे पहले तो देखिए जो physical test है ठीके जो आपका physical ground होने वाला है वो अब जो है वो police department को दे दिया गया है ठीके ये बोला गया है कि जो physical verification वगेरा होगी वो सारी जो है आपका online होगा बट वो exam अब online नहीं वो exam आपका जो है वो offline होगा तो ये दो matter जो है वो HPPSC ने रखे थे कि भई एक तो सबसे पहली बात कि हम ground नहीं करवा सकते दुसरा online जादा sources नहीं है ठीके तो दोनों को government ने बोल दिया है कि अगर आपको online नहीं करवा सकते तो आप offline टेस्ट लीजिए और जो physical standard वगेरा है वो police भी भाग जो है वो खुद से देख लेगा ठीके तो इस तरीके से ये problem जो है वो थोड़ी solve नजर होती आ रही है और बहुत जल्दी फिर आपकी जो है approval दे दिया गया है government के द्वारा और आप बहुत जल्दी जो है वो chairman की नुकती आपकी HPRCA में जो है वो की जाएगी राज्ये चेहन आयोग में और उसके बाद जो है वो इसको बहुत जल्दी जो है वो functional किया जा सकता है देखिए major issue कहां पढ़ रहा है कि HPPSC एक तो इसने मना कर दिया कि FIR वाले जिसमें भी FIR है वो exam हम conductor नहीं करवाएंगे उसके इलावा पुलिस भरती यहां पर दी गई तो पुलिस भरती में भी बहुत सारे issues यहां पर create होए जिसका समाधान यह किया गया कि offline होगा एक तो exam और उसके सासा जो है वो आपका जो physical test वगेरा होते हैं वो आपका पुलिस डिपार्टमेंट खुद लेगा तो अगर HPRCA बन जाता है तो कही न कहीं पर benefit होता है कि सारी जो भरती होंगी वो HPRCA को जो है वो transfer कर दी जाएंगे तो गौर्रमेंट को यह करना चाहिए कि बहुत जल्दी जो है वो चेर्मेंट की न्युक्ति करें उससे बाद वेबसाइड का काम भी शुरू हो चुका है तो वेबसाइड जल्द से जल्द बना कर रूल्स वगेरा यहाँ पर upload कर दिये जाएंगे अब धीरे धीरे test जो है वो OMR based पर ट्रांसफर किये जा रहे हैं तो यह सारी चीज़ें जो है वो एक तरीके से अभी जो है वो set नजर होती हुई नहीं आ रही है बट हाँ पुलिस की भरती आपकी जो है वो offline test होगा उसके लावा जो physical standard होगा वो आपका जो है वो पुलिस department के द्वारा यहाँ पर लिया जाएगा तो यह कुछ update थी बाकी पटवारी से related update जो है वो next cabinet में देखने को मिल सकती है कि कब तक जो है वो इसकी vacancies out होगी वैसे बार बार जब भी बोला जाता है तो March ही बोला जाता है कि March में इसका notification जो है वो out होने वाला है